नमस्कार दोस्तों, तो बॉलीवुड के खिलाड़ी भैया यानी कि Akshay Kumar की मच अवेटेड फिल्म और Akshay Kumar का dream project film Prithviraj Chauhan का दोस्तों फाइनली टीजर आज रिलीज किया जाना है। और इस फिल्म के टीजर को दोस्तों अब से कुछ ही देर बाद Yash Raj Films के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर रिलीज कर दिया जाएगा। साथ ही साथ दोस्तों आपको बताते चले कि फिल्म Prithviraj का टीजर एक मिनट बाईस सेकंड का होने वाला है और इस टीजर में दोस्तों हमें Akshay Kumar हिंदू सम्राट महाराज Prithviraj चौहान जी के किरदार में नजर आने वाले हैं। वहीं फिल्म का दोस्तों ऑफिशियल ट्रेलर 19 नवंबर को रिलीज के लिए तैयार है। वहीं दोस्तों इसी टीजर के साथ इस फिल्म का ऑफिशियल ट्रेलर रिलीज का ऑफिशियल अनाउंसमेंट कर दिया जाएगा। वहीं दोस्तों आपको बताते चले कि फिल्म Prithviraj एक Hindi language historical period action drama film होने वाली है, जो कि दोस्तों हिंदू सम्राट महाराजा Prithviraj चौहान जी की जिंदगी पर आधारित है। इस फिल्म को दोस्तों Yash Raj Films ने लगभग 220 करोड़ से भी ज्यादा के बजट में बनाया है और इस फिल्म में दोस्तों हमें Akshay Kumar के साथ साल 2017 की मिस वर्ल्ड Manushi Chillar नजर आएंगी। Manushi Chillar ने दोस्तों इस फिल्म में हमें Prithviraj चौहान जी की पत्नी का किरदार निभाया है। वहीं दोस्तों Manushi Chillar इसी फिल्म के जरिए बॉलीवुड में भी कदम रखने जा रही हैं। वहीं Akshay Kumar Manushi Chillar के अलावा हमें Sanjay Dutt, सोनू सूद और आशुतोष राणा भी अहम किरदारों में नजर आने वाले हैं। फिल्म की दोस्तों कहानी लिखी है चंद्रप्रकाश द्विवेदी ने, जबकि फिल्म का निर्देशन भी चंद्रप्रकाश द्विवेदी ने ही किया है। वहीं फिल्म को दोस्तों प्रोड्यूस किया है आदित्य चोपड़ा ने Yash Raj Films के बैनर तले। आपको बताते चले दोस्तों कि फिल्म Prithviraj का ऑफिशियल अनाउंसमेंट इस फिल्म के एक मोशन टीजर के साथ 9 सितंबर 2019 को किया गया था, जिसके बाद से दोस्तों सभी को इस फिल्म के ऑफिशियल ट्रेलर और इस फिल्म की रिलीज डेट का इंतजार था। ऐसे में दोस्तों अभी हाल ही में फिल्म Prithviraj के मेकर्स ने इस फिल्म की नई रिलीज डेट का अनाउंसमेंट किया था, जो कि है 21 जनवरी 2022। जी हाँ दोस्तों, पहले ये फिल्म दिवाली 2021 में रिलीज की जानी थी, लेकिन दोस्तों इस फिल्म की रिलीज डेट को बदलकर 21 जनवरी 2022 कर दिया गया था। और फाइनली दोस्तों अब आज इस फिल्म का एक शानदार टीजर हमें देखने को मिलने वाला है। तो दोस्तों फिल्म में Prithviraj चौहान के टीजर और इस फिल्म के ट्रेलर को लेकर आप भी एक्साइटेड हैं नहीं, हमें कमेंट करके जरूर बताएं। साथ ही यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो कर दीजिए चैनल को सब्सक्राइब, साथ ही में दिख रहा है बेल आइकन को भी दबा दीजिए, क्योंकि हाँ हम आपको देते रहते हैं फिल्मी दुनिया से जुड़ी तमाम लेटेस्ट छोटी बड़ी सारी अपडेट्स।